Hello friends, welcome to Goyala classes. आज हम क्या स्टडी करने वाले हैं? आज हमारे Geography की लेक्चर सीरीज के अंदर हम रॉक्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। देखिए रॉक्स क्या होती है। बेसिकली आपने अर्थ का जो क्रस्ट लेयर देखी होगी, सबसे अपर लेयर जो देखी होगी, तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे बहुत सारे स्टोन्स भी आपको देखने को मिले होंगे, वहाँ पे सॉइल भी देखने को मिली होगी। बट क्या कभी आपने सोचा है कि ये जो स्टोन्स है, जो बड़े-बड़े पत्थर है, ये किस तरह से इनकी फॉर्मेशन हुई है और ये किस तरह से अर्थ सरफेस के ऊपर फैले हुए हैं? हमारी जो सबसे अपर मोस्ट जो लेयर है, जिसको हम क्रस्ट कहते हैं, वो सारी लेयर क्या है ना, उस पूरी लेयर पे या तो सॉइल है, या तो आपको मिट्टी देखने को मिलेगी या फिर बड़े-बड़े पत्थर देखने को मिलेंगे। तो किस तरह से क्या हुआ होगा जिसकी वजह से ये बड़े अलग-अलग साइज के अलग-अलग रंग के जो पत्थर हैं उनकी फॉर्मेशन हुई है। अब जितने भी रॉक्स हैं सभी का कलर सेम नहीं होता है, कुछ आपको रेड कलर में देखने को मिलेगी, कुछ ब्राउन में, कुछ ब्लैक में, कुछ ग्रे में। किस तरह से इनके कलर चेंज हो रहे हैं और किस तरह से इनके साइज में डिफरेंस आ रहा है, कुछ बहुत बड़े साइज के हैं, कुछ छोटे साइज के हैं, कुछ बिल्कुल फाइन है। तो किस तरह से इनके साइज में वेरिएशन आ रही है, किस तरह से कलर में वेरिएशन आ रही है। कुछ पत्थर ऐसे होते हैं जो बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, अगर आप उनको किसी दीवार पे मारोगे या कहीं पर भी फेंकोगे तो वो टूट जाते हैं। और कुछ पत्थर इतने स्ट्रांग होते हैं कि आप उनको जितना मर्जी, अ, कहीं पर भी फेंक लो वो टूटते नहीं हैं। तो ये जो इतने चेंजेस है वो किस तरह से रॉक्स के अंदर है, आज का जो लेक्चर होगा हमारा इसी के बारे में होगा। तो लेक्चर की शुरुआत करने से पहले इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए, हमारी Goyala Classes की तरफ से हमने Sarvgyaan जो सीरीज है वो स्टार्ट कर रखी है। ये Sarvgyaan series के अंदर हमारा hcs 2023 को हम टारगेट करने वाले हैं। इस सीरीज के अंदर हमारा क्या है, हमारा एक Prayaas प्रीलिम्स का पूरा कंप्लीट कोर्स है GS का, जिसके अंदर हमारे डिफरेंट लेक्चर्स होंगे। हमारे हर सब्जेक्ट से रिलेटेड history, polity, economy, geography, हर चीज़ से रिलेटेड लेक्चर्स होंगे। current affairs आएगा उसके अंदर, साथ में आपका सी सेट का भी तैयारी करवाई जाएगी आपको। इसके साथ ही आपकी Sankalp test series है हमारे पास। इस test series के अंदर आपको कम से कम 20 के अराउंड जो आपको टेस्ट है वो प्रोवाइड किए जाएंगे। 20 प्लस जो आपके टेस्ट होंगे, और ये जो टेस्ट होंगे आपके सेक्शनल टेस्ट भी हैं, सब्जेक्ट वाइज भी होंगे, और आपके कंप्लीट जो टेस्ट होते हैं GS और सी सेट का कंबाइंड टेस्ट भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इन सब टेस्ट को ज्वाइन करने के लिए हमारी जो फीस है काफ़ी कम फीस रखी गई है। आपकी जो टोटल इस सीरीज को ज्वाइन करने की फीस है वो 5499 है। आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी टेस्ट होंगे आपके test series के टेस्ट होंगे, उनकी जो डिटेल डिस्कशन होगी, एनालिसिस होगा, वो सब कुछ आपको सोल्यूशन होंगे, साइट पे आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। जितना जल्दी हो सके आप इस सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए लेक्चर में आगे बढ़ते हैं, लेक्चर की शुरुआत करते हैं हम। तो देखिए लेक्चर की शुरुआत करेंगे हम रॉक्स के ऊपर बात करते हुए। तो सबसे पहले क्या है, आज का जो लेक्चर रहने वाला है हमारा, उस लेक्चर के अंदर हम रॉक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। और रॉक्स आपकी अगर मैं प्राइमरीली बताऊं तो तीन टाइप्स की रॉक होती हैं। आप फर्दर डिवाइड कर सकते हो, अगर डीप में पढ़ना चाहेंगे तो इसके अंदर आग, आगे बहुत सारे टाइप्स ऑफ रॉक बनती है, लेकिन प्राइमरीली आपकी तीन टाइप ऑफ रॉक होती है। तो वो कौन कौन सी है, एक आपकी इग्नियस रॉक है, नेक्स्ट आपकी सेडिमेंट्री, फिर मेटामॉर्फिक होती है। ये तीन तरह की रॉक्स होती हैं जो आपको ऑल ओवर दी अर्थ आपको देखने को मिलेगी।
साथ के साथ हम क्या डिस्कस करेंगे, हम रॉक साइकिल के बारे में डिस्कस करेंगे। रॉक साइकिल क्या कहता है, जितनी भी तरह की रॉक है, जैसे इग्नियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक रॉक है, तो ये रॉक की जो फॉर्मेशन होती है एक दूसरे से होती है। एग्जाम्पल के लिए इग्नियस रॉक की फॉर्मेशन आपकी सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक से हो सकती है, मेटामॉर्फिक रॉक की फॉर्मेशन आपकी इग्नियस और सेडिमेंट्री से हो सकती है। तो जो ये साइकिल बनता है इसी को आपका रॉक साइकिल बोलते हैं। अब हम देखेंगे रॉक साइकिल के अंदर भी कि किस तरह से आपके अलग-अलग इग्नियस से सेडिमेंट्री की या फिर सेडिमेंट्री से मेटामॉर्फिक रॉक्स की फॉर्मेशन हो रही है। चलिए सबसे पहले अगर हम बात करें कुछ क्वेश्चंस की जो कि आपके प्रीवियसली पूछे गए हैं hcs के अंदर। ये आपका 2016 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए क्वेश्चन क्या है, which of the following is a characteristics basic feature of the metamorphic rock. Metamorphic rock के ऊपर क्वेश्चन आया है कि कौन सा बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स है मेटामॉर्फिक रॉक का। आप सिर्फ क्वेश्चन को रीड करेंगे, आ, आप ये पाएंगे कि क्वेश्चन जो हम अभी रीड कर रहे हैं इन क्वेश्चन के आंसर आपको लेक्चर के इन बिटवीन ही मिल जाएंगे, तो आप इनका आंसर बाद में दे सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आप उसे कमेंट कर सकते हैं। पहले सिर्फ हम क्वेश्चन को स्टडी करते हैं। ऑप्शन है आपके, they are always formed by the cooling and solidification of the lava और मैग्मा। ऑप्शन बी है आपका, they are always formed, uh, from the accumulation of the organic remains. Option C है आपका, they are always formed by the alteration और of the pre existing rock due to the heat and the pressure. तो ये आपका क्वेश्चन 2016 के अंदर पूछा गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये क्वेश्चन आपका 2015 के अंदर पूछा गया है। इस क्वेश्चन के अंदर क्या है, which of the following process is responsible for the formation of the sedimentary rock. तो ऑप्शन ए आपका मेल्टिंग सॉलिडिफिकेशन है, ऑप्शन बी है आपका alteration due to heat and the pressure, option C है आपका accumulation of the organic remains, या फिर ऑप्शन डी है वेदरिंग एंड द इरोजन जो होता है आपका। सो, इसके अंदर क्या है, देखिए अगर आप पाएंगे तो आप देखेंगे कि ये जो चैप्टर है आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। हर साल यहाँ पे क्या है, जितने भी exam होते हैं, चाहे वो यूपीएससी हो, स्टेट लेवल के exam हो, उनमें काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस टॉपिक से, इसलिए आपका ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं हम आपका, which of the following rock is used for the production of the cement. ये आपका 2018 के अंदर पूछा गया है। ऑप्शन है आपके granite, basalt, limestone and the sandstone. तो देखिए मैं आपको क्वेश्चन जो आपको बताए गए हैं इसलिए बताए गए हैं कि टॉपिक जो हम पढ़ेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि टॉपिक जो हम पढ़ रहे हैं उसके अंदर क्वेश्चन किस तरह से पूछे जा रहे हैं, कौन कौन सी चीज़ है जिस पे हमें फोकस करना है। तो ये कुछ इस तरह के क्वेश्चन हैं जो आपके, अ, hcs के अंदर प्रीवियसली या फिर हरियाणा में पूछे गए हैं, जो भी exam हुए हैं उनके अंदर। तो बात करते हैं, टॉपिक की शुरुआत करते हैं। देखिए क्या है, तीन टाइप्स की आपकी रॉक है, इग्नियस होगी, सेडिमेंट्री होगी और मेटामॉर्फिक रॉक होगी। ये तीनों रॉक्स की जो फॉर्मेशन है वो किस तरह से होगी। सबसे पहले अगर मैं बात करूं इग्नियस रॉक के बारे में बात करूं तो इग्नियस रॉक को आपकी पेरेंट रॉक भी बोला, बोला जाता है, प्राइमरी रॉक भी बोला जाता है। थोड़ा सा ओवरव्यू लेके चलते हैं हम तीनों रॉक्स का, उसके बाद हम आगे थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। देखिए इग्नियस रॉक की फॉर्मेशन कैसे होगी। आप जानते हैं कि अर्थ जो है, अर्थ की क्रस्ट जो है उस क्रस्ट के नीचे आपका मैग्मा है। अब ये जो मैग्मा है अर्थ क्रस्ट के नीचे है, एस्थेनोस्फीयर में है, या फिर आप कह लीजिए कि आपकी मेंटल लेयर के अंदर है। ये जो मैग्मा अंदर होता है तो वहां पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। आप, आपने अगर हमारे Geography के प्रीवियस लेक्चर देखे होंगे तो हमने वहां पे बताया था कि जो भी कोई रॉक होगी उसका जो मेल्टिंग पॉइंट होगा वो नियर बाय 1000 डिग्री सेल्सियस होगा। तो आपकी मेंटल और एस्थेनोस्फीयर के अंदर जब 1000 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होता है तो ऑब्वियसली वहां पे जितने भी पत्थर होंगे वो सारे क्या होंगे, मोल्टन स्टेट में होंगे। तो वो जो मोल्टन स्टेट में आपके रॉक्स प्रेजेंट हैं अंदर, अब जब वो बाहर आएंगे, अर्थ सरफेस के ऊपर आएंगे, तो अर्थ सरफेस के ऊपर तो इतना टेम्परेचर नहीं है। हमारे यहाँ पे नॉर्मली टेम्परेचर 40 50, ज़्यादा से ज़्यादा 55 डिग्री सेल्सियस आपको देखने को मिलेगा। तो उस टेम्परेचर पे आके ऑब्वियसली जो पत्थर अंदर मोल्टन स्टेट में होगा वो बाहर आके क्या होगा, आपका सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होगा। तो यही जो लावा अंदर है, जो मैग्मा अंदर है, मैग्मा और लावा में बेसिक डिफरेंस है। मैग्मा अगर अर्थ सरफेस के नीचे है, लावा अगर वो बाहर आ जाता है, तो ये जो मैग्मा बाहर निकलेगा लावा के फॉर्म में बाहर आएगा, तो यही बाद में आपका सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होगा और यही रॉक्स की फॉर्मेशन करेंगे। तो इग्नियस रॉक की फॉर्मेशन तो ऐसे होगी। अब इसीलिए क्योंकि इग्नियस रॉक की फॉर्मेशन सबसे पहले होती है, इसलिए उससे प्राइमरी रॉक या फिर आपकी पेरेंट रॉक भी कहा जाता है। सेडिमेंट्री रॉक की अगर मैं बात करूं तो सेडिमेंट्री रॉक की फॉर्मेशन होती है इग्नियस रॉक के जो पार्टिकल्स है, अगर इग्नियस रॉक टूटती है, वेदरिंग प्रोसेस होता है, इरोजन प्रोसेस होता है, उसके थ्रू क्या होता है, आपकी जो रॉक होती है इग्नियस रॉक, वो छोटे छोटे पार्टिकल्स में टूटती है और फिर वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करती हैं। जब नेक्स्ट किसी जगह पे हवा या फिर पानी के थ्रू वो जाएंगी बह के, तो वहां पे क्या एक्यूमुलेशन दोबारा से स्टार्ट होती है। अब एक्यूमुलेशन होगी स्टार्ट और एक्यूमुलेशन के बाद लेयर बाय लेयर, एक के ऊपर दूसरी लेयर, तीसरी लेयर, ऐसे डिपॉजिट होते रहते हैं। तो अब जो नेक्स्ट जो रॉक बन रही है जिसके अंदर अलग अलग जो रॉक्स हैं वहां से पार्टिकल्स आए हैं, तो ये जो नई रॉक बनेगी आपकी सेडिमेंट्री रॉक कहलाएगी। मेटामॉर्फिक रॉक क्या है? Formed out of the existing rock undergoing recrystallization. Recrystallization कैसे होगी? इंटेंस प्रेशर की वजह से। एग्जाम्पल के तौर पे ये आपकी कोई रॉक पड़ी है बाहर, ठीक है, इसके ऊपर इंटेंस प्रेशर पड़ रहा है और उसके साथ आपकी टेम्परेचर राइज हो रहा है। टेम्परेचर क्यों राइज करेगा? टेम्परेचर राइज करेगा आपका सन की वजह से, सनलाइट पड़ रही है उसकी वजह से टेम्परेचर इंक्रीज करेगा और साथ में आपका प्रेशर होगा। प्रेशर किस चीज का होगा? एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, जो ऊपर एयर है उसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर इस रॉक के ऊपर पड़ेगा। तो इन दोनों चीजों की वजह से क्या है, इस जो रॉक होगी ऑलरेडी प्रेजेंट है उसके कलर में, कंपोजिशन में कुछ चेंजेस आ सकते हैं, तो वो आपकी जो रॉक बनेगी वो आपकी मेटामॉर्फिक रॉक कहलाएगी। अभी हम इस चीज को थोड़ा डिटेल में पढ़ने की कोशिश करेंगे। देखिए, सबसे पहले the science study, scientific study of the rock is called the petrology. पत्थरों की स्टडी को आपकी पेट्रोलॉजी कहा जाता है। जो कॉमन मिनरल्स, अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं कि रॉक्स क्या होती है, रॉक्स क्या होती है, कंपोजिशन ऑफ द मिनरल्स होता है। टू या दो या दो से ज्यादा जो मिनरल्स मिलते हैं वो एक रॉक की फॉर्मेशन करते हैं। तो आपको जो कॉमन मिनरल देखने को मिलेगा वो आपका कौन सा है, फेल्सपार और क्वार्ट्ज। ये आपके दो मिनरल्स हैं जो आपको ज्यादातर पत्थरों के अंदर देखने को मिलेंगे।
उसके बाद based on the mode of the formation of the three major rocks, जो फॉर्मेशन है उसके बेस पे तीन जो मेजर ग्रुप्स हैं रॉक्स के वो बनाए जाते हैं, that is your igneous, sedimentary and the metamorphic rock. हमने बात कर ली किस तरह से इग्नियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक रॉक की फॉर्मेशन होगी। आगे हम देखते हैं इग्नियस रॉक को अब हम डिटेल में पढ़ने की कोशिश करें तो इग्नियस रॉक जो आपका है और जिसे हम प्राइमरी रॉक भी कहते हैं, this solidification of the magma form the first rock on the earth. मैंने आपको बताया नीचे आपका मैग्मा है, मैग्मा बाहर की तरफ को रिलीज करना स्टार्ट करता है अर्थ क्रस्ट में, जहां पर भी उसको, अ, ओपन एरिया दिखाई देगा या फिर जहां पर भी ब्रेक दिखाई देगा। अब ये मैग्मा बाहर आएगा, क्रस्ट पे आके ये सॉलिड होना स्टार्ट होगा क्योंकि बाहर टेम्परेचर उतना ज़्यादा नहीं है। तो, अ, जो फर्स्ट रॉक बनेगी आपकी इग्नियस रॉक बनेगी। Rock formed out of the solidification of the magma, अंदर से मैग्मा बाहर निकल रहा है, उसकी सॉलिडिफिकेशन हो रही, अ, सॉलिडिफिकेशन हो रही है। Molten rock below the surface. अब मैंने आपको बताया मैग्मा क्या है, मैग्मा भी रॉक ही है, पत्थर ही है। जब हम रॉक साइकिल पढ़ेंगे तब हमें पता लगेगा कि ये पत्थर जो हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ ये अर्थ क्रस्ट के अंदर कैसे पहुंचे, तो वो हम रॉक साइकिल में देख लेंगे। And lava molten rock above the, uh, surface, मैंने आपको बताया मैग्मा अंदर होगा, जब वो बाहर आ जाएगा तो उसको लावा कहा जाएगा। जब इनकी सॉलिडिफिकेशन होती है ये कहलाए जाते हैं उसके बाद इग्नियस रॉक या फिर primary rocks. Having their origin under the condition of the high temperature the igneous rocks are unfossiliferous. Fossils, ये टर्म काफी इंपॉर्टेंट है। अनफॉसिलिफेरस का मतलब क्या है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम्स के अंदर कि कौन सी रॉक है जिसके अंदर आपको फॉसिल्स देखने को मिलेंगे। फॉसिल्स क्या होते हैं, देखिए, अ, जितनी भी रॉक्स हैं अगर मैं उनकी फॉर्मेशन की बात करूं तो माउंटेन्स हो गया, फिजियोग्राफिक जितना भी स्ट्रक्चर हो गया, प्लेट्यूज हो गए, जो भी है उनकी फॉर्मेशन आज नहीं हुई है, कल नहीं हुई है, 50 साल पहले नहीं हुई है, 100 साल पहले नहीं हुई है। इनकी फॉर्मेशन को 1000 ईयर लगते हैं, हज़ार, दस हज़ार, कई बहुत ज़्यादा साल पुराने ये आपके माउंटेन्स होते हैं या फिर ये आपके जो प्लेट्यूज है वो सब होते हैं। अब इनकी जो फॉर्मेशन हुई है वो पत्थरों के मिलने से हुई है। जो आपका माउंटेन है एक्चुअली में क्या है, वो रॉक्स ही हैं जो राइज कर गई हैं ऊपर की तरफ को। तो ये रॉक्स की फॉर्मेशन कैसे होगी, इन रॉक्स की फॉर्मेशन कैसे होगी, जब इनके अंदर क्या होंगे, आपके फॉसिल्स होंगे। ये जो फॉसिल्स होते हैं या फिर मिनरल्स होते हैं वो मिलके आपके रॉक्स की फॉर्मेशन करते हैं। अब इग्नियस रॉक की जो हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे लिख रखा है कि the, uh, igneous rocks are the unfossiliferous. इसका मतलब क्या है, fossils are the remains of the dead plants and the animals. जो भी आपके एनिमल्स या फिर प्लांट्स जब उनकी डेथ हो जाती है तो उनके बाद जो उनका रिमेनिंग पार्ट रह जाता है वो आपके फॉसिल्स कहलाते हैं। अब देखिए ये स्टेटमेंट में लिख रखा है इग्नियस रॉक आर अनफॉसिलिफेरस, इसका मतलब क्या है, देखिए सिंपल लॉजिक है। अ, आपकी जो रॉक्स है, मान लीजिए कोई अर्थ के ऊपर रॉक है, ये आपकी अर्थ क्रस्ट है, इसके ऊपर कोई रॉक प्रेजेंट है। अब ये रॉक क्या करेगी, अर्थ के इंटीरियर की तरफ को मूव करेगी, अंदर की तरफ को मूव करेगी। क्यों?
क्योंकि प्लेट टेक्टोनिक अगर आपने थ्योरी पढ़ी है तो उसके अंदर आपने पाया होगा कि ये प्लेट्स हैं, जो पूरी अर्थ क्रस्टल है, ये आपकी प्लेट्स में डिवाइडेड है, मेजर और माइनर प्लेट्स के अंदर डिवाइड है। अब ये प्लेट्स अगर आपस में टकराती हैं तो टकराने के बाद क्या होता है, जो हैवियर प्लेट होगी वो अंदर की तरफ को, अ, सबसाइड करेगी। अब नीचे की तरफ जब जाएंगी तो क्या होगा, क्रस्ट के नीचे जब जाना स्टार्ट करेंगे तो नीचे कौन सी लेयर मिलेगी, मेंटल लेयर मिलेगी। और मेंटल में हमने आपको बताया टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई है, तो जो पहले जब प्लेट टकराई तो उसके ऊपर एनिमल्स भी रहे होंगे, प्लांट्स भी रहे होंगे। अब वो जो प्लेट टकराने के बाद नीचे की तरफ को सबसाइड कर रही है, तो सबसाइड करने के बाद क्या होगा, वो, अ, अन-, जो आपके एनिमल्स हैं और प्लांट्स हैं उनके जो रिमेन है वो अंदर की तरफ को जाएंगे। अब अंदर इतना ज़्यादा टेम्परेचर है कि वहाँ पे वो फॉसिल्स जो होंगे वो नहीं रह पाएंगे वैसे, तो वो खत्म हो जाएंगे। तो क्योंकि इग्नियस रॉक की फॉर्मेशन मैग्मा से हो रही है और मैग्मा बहुत ज़्यादा हॉट होता है, इस वजह से क्या है, उसके अंदर जो फॉसिल्स होते हैं वो बच नहीं पाते हैं, खत्म हो जाते हैं। इसलिए जो स्टेटमेंट आपकी इग्नियस रॉक आपकी अनफॉसिलिफेरस होगी। एग्जाम्पल के तौर पे अगर इग्नियस रॉक के कई बार एग्जाम्पल पूछ लिए जाते हैं डायरेक्टली कि which of the following are the examples of the igneous rock, तो एग्जाम्पल आपके लिए इंपॉर्टेंट है granite, gabbro and the basalt, these are the important example of the igneous rock. देखिए इग्नियस रॉक कैसी नजर आती है, कुछ इस तरह से आपकी इग्नियस रॉक नजर आएगी। अब ये जो मैग्मा है ये आपका अंदर से निकला होगा, अर्थ क्रस्ट के अंदर से निकला होगा। ये जो ब्लैक ब्लैक कलर में नजर आ रहा है ये आपका मैग्मा सॉलिड हो चुका है, और जो रेड कलर में नजर आ रहा है ये अभी भी लिक्विड फॉर्म है, मोल्टन स्टेट में है। तो ये कुछ इस तरह से सॉलिड होना स्टार्ट होगा बाहर आकर, और बाद में जो स्ट्रक्चर लेगा ये रॉक का, तो इस तरह की कोई स्ट्रक्चर की आपको रॉक देखने को मिलेगी। ब्लैक इसलिए होगी, देखिए ब्लैक कलर का, अ, जो लॉजिक है वो ये है कि किसी भी रॉक के अंदर सिलिका का कंटेंट ज़्यादा है कम है, जो मिनरल्स है उसके अंदर आयरन है कौन सा है, उस हिसाब से जो रॉक है उसका कलर, अ, कलर, कलर देखने को आपको मिलता है। तो इस तरह से आपकी इग्नियस रॉक होगी। आगे अगर हम देखें, there are the three types of the igneous rock based on the place and time taken in the cooling of the molten matter, plutonic rocks, volcanic rocks और इंटरमीडिएट रॉक्स। देखिए तीन टाइप की रॉक्स होती हैं, क्योंकि अंदर से रॉक बाहर निकलेगी, सॉरी मैग्मा बाहर निकलेगा और बाहर आने के बाद वो सॉलिड होना स्टार्ट होगा। तो सॉलिडिफिकेशन जो होती है उसके बेसिस पे हमने तीन टाइप्स में इन रॉक को डिवाइड कर रखा है। अब डिपेंड ये भी करता है कि जो सॉलिडिफिकेशन हो रही है वो अर्थ के अंदर हो रही है, अर्थ के बाहर हो रहा है। तो देखें, there are the two types of rock based on the presence of the acid forming radical silicon, जिसको हम बोलते हैं एसिडिक रॉक और द बेसिक रॉक। हमने यहाँ पे क्या देखा कि तीन टाइप आपके ऐसे हैं जिसके अंदर क्या है कि रॉक अगर अर्थ सरफेस के अंदर कूल डाउन हो रही है, मतलब क्रस्ट के अंदर कूल डाउन हो रही है, क्रस्ट की, अ, जो टोटल डेप्थ होती है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कितनी होती है, हमने इंटीरियर ऑफ द अर्थ के अंदर पढ़ा होगा। तो जो क्रस्ट है उसके अंदर अगर रॉक जो मैग्मा है वो सॉलिड हो रहा है, तो उस रॉक को कुछ अलग बोलेंगे, अगर वो बाहर सरफेस पे आके हो रहा है तो उसको कुछ अलग बोलेंगे। तो इस तरह से हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है कि कूलिंग प्रोसेस के अकॉर्डिंग कि कहाँ पर कूल डाउन हो रहा है, बहुत ज़्यादा डीप अर्थ में हो रहा है या बिल्कुल क्रस्ट के नीचे हो रहा है या क्रस्ट के ऊपर हो रहा है, ये तीन पार्ट्स में डिवाइड हो गया। अब जो कूल डाउन हो रहा है मटेरियल उसके अंदर एसिड ज़्यादा है या बेस ज़्यादा है, उसके बेसिस पे अभी में भी हमने जो रॉक है उसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। तो अगर उसके कूल डाउन होने के हिसाब से अगर हम देखा जाए, if the magma cools down slowly at the greater depth, अगर बहुत ज़्यादा नीचे अर्थ के अंदर वो ग्रेटर डेप्थ पे कूल डाउन होता है तो जो मिनरल ग्रेन्स होते हैं, जो उसके अंदर मिनरल्स है, वो क्या होंगे, वेरी लार्ज साइज के होंगे। अगर अर्थ सरफेस के अंदर बहुत नीचे मैग्मा कूल डाउन करता है तो जो उसके मिनरल ग्रेन्स होंगे, जो साइज होगा पार्टिकल्स का, वो काफी बड़ा होगा। Such rocks are called the intrusive rock. Intrusive rock इन्हें क्यों कह रहे हैं? ये अर्थ है, अगर अर्थ सरफेस के अंदर मान लीजिए यहाँ पर आपका मैग्मा था, यहाँ से बाहर निकलना स्टार्ट हुआ, अब यहाँ पर अगर इस जगह पे जाकर मैग्मा जो है सॉलिडिफाई होना स्टार्ट हो रहा है तो वो इंट्रूसिव रॉक कहलाएगा। लेकिन अगर वो बाहर आके सरफेस पे जाके सॉलिडिफाई होने शुरू कर रहा है तो वो extrusive type of, type of rock कहलाएगा। आप इस पिक्चर के मीडियम के थ्रू समझिए। देखिए यहाँ पर ये जो मैग्मा है, मैग्मा नीचे से आ रहा है, लेकिन यहाँ पर इसकी फॉर्मेशन जो हो रही है, ये आपकी फॉर्मेशन जब होगी तो ये अलग टाइप की रॉक होगी, ये यहाँ पर जो होगी ये आपकी अलग होगी, और बाहर आके अगर मान लीजिए यहाँ से आके बाहर उसकी फॉर्मेशन हो रही है तो वो आपकी अलग कहलाएगी। तो ये आपकी तीन टाइप्स में डिवाइड हो जाएगी। तो अगर वेरी लार्ज मतलब वेरी डीप अगर अर्थ क्रस्ट के नीचे काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे रॉक की फॉर्मेशन हो रही है तो वो आपकी कौन सी होगी, इंट्रूसिव टाइप ऑफ रॉक होगी। नेक्स्ट बात करें, these rocks appear on the surface only after being uplifted and denuded. Uplifted और डेन्यूडेड, इसका मतलब क्या है? डेन्यूडेशन एक आपका प्रोसेस है जिसके अंदर क्या होता है, मान लीजिए ये आपकी अर्थ सरफेस है, इस सरफेस के ऊपर क्या है, कॉन्टिन्यूसली जो विंड है आपकी या फिर जो एयर है वो क्या कर रही है, वेदरिंग प्रोसेस कर रही है। वेदरिंग प्रोसेस मतलब इस रॉक को तोड़ने का काम कर रही है। पानी भी तोड़ता है रॉक को, विंड भी तोड़ती है, लेकिन ये प्रोसेस काफी लंबा होता है, एक दिन में आपको देखने को नहीं मिलेगा, कई सालों में आपको देखने को मिलेगा। सो, इस प्रोसेस की वजह से क्या है, वो जो रॉक होगी वो टूटेगी छोटे छोटे फाइन पार्टिकल्स के अंदर। अब जो ऊपर की जो रॉक है, अगर हम देखें तो आपकी जो सेडिमेंट्री रॉक है, जो सेकंड टाइप ऑफ रॉक है, वो आपका मैक्सिमम एरिया कवर करती है अर्थ क्रस्ट का। उसकी वॉल्यूम कम है, मतलब कि उसकी थिकनेस कम है, लेकिन एरिया मैक्सिमम वही कवर करती है। तो क्योंकि वेदरिंग कंटिन्यूसली चली रहती है तो ऊपर का जो एरिया होगा सरफेस का अर्थ का, वो ऑब्वियसली सेडिमेंट्री रॉक का होगा। अब ये जो इग्नियस रॉक है, ये कैसे आपकी कह रहे हैं कि इंट्रूसिव रॉक, मतलब कि अर्थ सरफेस के अंदर अगर कोई रॉक है वो कैसे आपको नजर आएगी सरफेस के ऊपर, जब उसके ओवरलाइंग जो ऊपर उसके रॉक है जब वो डेनुडेड हो जाएगी, डिसइंटीग्रेशन होगी, वेदरिंग होगी।
आप यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिए। देखिए अगर मान लीजिए यहाँ पर कोई रॉक है, अब ये आपकी इग्नियस रॉक है, इस इग्नियस रॉक के ऊपर जो मैंने बताया अर्थ सरफेस के ऊपर आपकी सेडिमेंट्री रॉक आपको देखने को मिलेगी। तो ये सेडिमेंट्री रॉक जब तक ये वेदर नहीं होगी, जब तक इसको एयर या फिर वाटर यहाँ से उड़ा के किसी दूसरी जगह नहीं लेके जाएगा, तब तक आपकी ये जो नीचे वाली इग्नियस रॉक है, जो इंट्रूसिव इग्नियस रॉक है, वो एक्सपोज नहीं होगी बाहर की तरफ को। तो वही हम यहाँ पे समझने की कोशिश कर रहे हैं कि these rocks are appear on the surface only after being uplifted और डेन्यूडेड। ऊपर की लेयर डेन्यूड होगी, डेनुडेशन प्रोसेस चलेगा, वेदरिंग होगी, तब जो नीचे की लेयर है आपको ऊपर नजर आएगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें एक्सट्रूसिव जो आपकी रॉक होती है, इंट्रूसिव देखिए एग्जिट और इन और आउट वाला जो शब्द है आप उससे कनेक्ट कर सकते हैं। इन मतलब अंदर जाना, तो अर्थ के अंदर जो इंटर, अर्थ के इंटीरियर में जो रॉक की फॉर्मेशन होगी वो इंट्रूसिव होगी, और अर्थ के जो बाहर आपको देखने को मिलेगी that is your extrusive rock. तो ये वाले जो रॉक है एक्सट्रूसिव रॉक, इनको लावा और वोल्केनिक रॉक भी कहा जाता है। क्यों इनको लावा या वोल्केनिक रॉक कहा जाएगा? क्योंकि मैग्मा जब बाहर निकलेगा तो वो लावा कहलाएगा और वही लावा ठंडा होकर रॉक्स बनाएगा। अब वो लावा की इरप्शन कहाँ से होती है? वोल्केनो से होती है, तो इसलिए इसको वोल्केनिक रॉक भी कहा जाता है। Sudden cooling of the magma just below the surface और lava above the surface result in a small और smooth grains in rocks as rapid cooling prevent crystallization. देखिए यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिएगा, अर्थ के इंटीरियर में जो टेम्परेचर है वो धीरे-धीरे करके बढ़ता है अगर हम सरफेस से अंदर की तरफ को जाएंगे, ठीक है। अब अगर हम अंदर से बाहर की तरफ को आएंगे तो टेम्परेचर घटेगा भी है, अगर अंदर जाते हुए बढ़ रहा है तो बाहर आते हुए टाइम घटेगा। तो अगर बाहर आते हुए टाइम घटेगा तो उस टाइम पे जो मैग्मा आपका मोल्टन स्टेट में है वो सॉलिडिफाई होना स्टार्ट होगा। अब क्योंकि सॉलिडिफिकेशन जो हो रही है, टेम्परेचर धीरे-धीरे करके कम हो रहा है, तो जो पार्टिकल्स होंगे आपके वो क्या होंगे, बड़े साइज के होंगे। लेकिन अगर वो मैग्मा एकदम से राइज किया और एकदम से बाहर सरफेस पे आ गया, तो दोनों सरफेस और जहां पर वो मैग्मा था अंदर, उन दोनों के बीच में टेम्परेचर का डिफरेंस बहुत ज्यादा होगा। अंदर आप मान लीजिए 1000 और 1500 2000 डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर है, और सरफेस पे अगर हम बात करें तो वहां पे हाईएस्ट टेम्परेचर भी अगर हम लगा के चले सरफेस का 50 और 55 डिग्री सेल्सियस, तब भी कितना ज़्यादा गैप है दोनों के बीच में। तो अगर कोई भी रॉक एकदम से ठंडी होती है तो उस टाइम पे जो उसका रिजल्ट आएगा वो क्या होगा, स्मॉल एंड स्मूथ ग्रेन्स जो होंगे रॉक के वो बनेंगे, वो जो लिक्विड लावा होगा उसके स्मॉल एंड स्मूथ ग्रेन्स बनेंगे। बट अगर सॉलिडिफिकेशन या फिर कूलिंग जो इफेक्ट है वो धीरे धीरे हो रहा है तो वो बड़े साइज के होंगे। <coughs> As a result such rocks are fine grained, मतलब छोटे छोटे पार्टिकल्स में उस रॉक की फॉर्मेशन होगी। छोटे छोटे पार्टिकल्स का मतलब ये नहीं है कि वो सॉइल होगी, होगी वो रॉक ही, लेकिन उसके बीच में जो पार्टिकल्स होंगे वो कंपैक्ट होंगे, जुड़े हुए होंगे, लेकिन फाइन होंगे। Such rocks are called the extrusive rock और वोल्केनिक रॉक, जैसे कि आपकी बसाल्ट एक रॉक का टाइप है।
आगे मूव करते हैं। द डेक्कन ट्रैप, अगर इंडियन पेनिनसुला की बात की जाए तो डेक्कन ट्रैप क्या बात करेंगे, ये देखिए इंडिया है, यहाँ पर आपका डेक्कन ट्रैप है। डेक्कन ट्रैप जो है आपका, अ, वो, अ, mainly composed of the black soil है। अ, इंडियन Geography में हम पढ़ेंगे, ब्लैक सॉइल से बना हुआ है और ब्लैक सॉइल बहुत अच्छी होती है कॉटन कल्टीवेशन के लिए। ओके, सो ये जो Deccan trap in the Indian peninsula region is of the basaltic region, मतलब कि यहाँ पर जो रॉक है उसके अंदर जो कंटेंट है वो बसाल्ट का ज्यादा है, तो बसाल्टिक ओरिजिन है। और बेसिक रॉक कंटेन, अब देखिए हम क्या बात कर रहे थे, ये हमने देख लिया इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव रॉक के बारे में, है ना। अब हम क्या करेंगे, हम देखेंगे कि रॉक के अंदर क्या है कि बेसिक टाइप की रॉक है या फिर एसिडिक टाइप की रॉक है। ये देखिए कोई भी रॉक बेसिक या एसिडिक कैसे होगी, जो उसके अंदर मिनरल्स होंगे, क्या क्या मिनरल्स उनके अंदर पाए जाते हैं उसके बेसिस पे हम उनको बेसिक या एसिडिक बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपकी जो बेसिक रॉक है contain a greater proportion of the basic oxides, basic oxides होंगे, जैसे कि क्या होगा, iron, aluminium, magnesium are the thus denser and the darker in colour. ये आपके जो आयरन, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम है ये आपके बेसिक कंटेंट है, बेसिक ऑक्साइड्स हैं, जिनकी वजह से क्या होता है ये जो रॉक्स हैं वो आपको डेंस नजर आएँगी। डेंस नजर आने की वजह से ये आपकी जो कलर है और इनका कलर भी जो है वो भी आपका डार्क कलर होगा। ओके, तो आप किसी भी रॉक को देखेंगे तो आप, अ, उससे आइडिया लगा सकते हैं, पूरा श्योरिटी तो नहीं, बट आप उससे आइडिया लगा सकते हैं कि अगर कोई डार्क कलर में आपको नजर आ रही है तो इसका मतलब ये होगा कि वो जो रॉक है उसके अंदर, अ, आपका जो बेसिक ऑक्साइड्स है वो ज़्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम मूव करें, देखिए हाइपोबेसल और डाइक रॉक्स और इंटरमीडिएट रॉक्स। अगर हम एक बार दोबारा पिक्चर को देखें अपनी, देखिए जो रॉक की फॉर्मेशन हो रही है आपकी, तीन तरह की फॉर्मेशन हुई है आपकी। अब इसके अंदर देखिए एक आपकी जो रॉक है उसकी फॉर्मेशन बहुत अंदर हो रही है, ये आपकी इनसाइड हो रही है, ये आपकी इंट्रूसिव रॉक होगी सेंटर में बिल्कुल। उसके बाद आपकी एक ये जो बाहर आ रही है वोल्केनो के थ्रू बाहर आ रही है, यहाँ पे फॉर्मेशन हो रही है रॉक की, तो ये आपकी एक्सट्रूसिव रॉक होगी। एक रॉक की फॉर्मेशन आपकी ये है, सेंटर में हो रही है, अर्थ क्रस्ट से नीचे है लेकिन बहुत ज़्यादा नीचे नहीं है। तो यहाँ पर जो रॉक की फॉर्मेशन हो रही है उसको आप हाइपरबेसल या फिर डाइक्स बोलोगे। ये इंटरमीडिएट है, ना तो बाहर है ना ही बहुत ज़्यादा अंदर है, सेंटर में है, तो इसको इंटरमीडिएट, हाइपरबेसल या फिर डाइक बोलेंगे। So these rocks occupy an intermediate position between the deep seated plutonic bodies and the surface lava flow. हमने जो बात की, ना तो बहुत ऊपर है लावा और वोल्केनिक जो रॉक है वो नहीं है, मतलब अर्थ सरफेस पे नहीं है, ना ही प्लूटोनिक है जो बहुत ज़्यादा नीचे हो, वैसे भी नहीं है, इंटरमीडिएट है। Dyke rocks are semi crystalline in structure, ये इस तरह की आपको नजर आएगी जो रॉक होगी।
सो नेक्स्ट अगर हम बात करें, अभी हमने बेसिक रॉक के बारे में देख लिया था कि कौन सी रॉक्स बेसिक होगी जिनके अंदर बेसिक ऑक्साइड ज़्यादा देखने को मिलेंगे। बात करें हम अगर एसिडिक रॉक की, तो acidic rocks are characterized by the high content of the silica. आप यूं समझ लीजिए कोई भी रॉक है जिसके अंदर high content of the silica होगा, that is your acidic rock, और जिसके अंदर कंटेंट ऑफ द सिलिका बहुत कम होगा वो आपकी बेसिक रॉक होगी। Acidic rocks are the characterized by the high content of the silica, that is your quartz and the feldspar, up to 80%, 80% के अराउंड आपका ये कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए the rest is divided among the aluminium, alkalis, magnesium, iron oxide, lime etcetera. 80% आपका क्वार्ट्ज और सिलिका हो जाएगा, उसके बाद जो बाकी चीजें रह जाएंगी वो आपकी aluminium, alkalis, magnesium, iron oxide, ये सब चीजें रहेंगी। These rocks have a lesser content of the heavier minerals like the iron, magnesium. अभी देखिए क्या पढ़ रहे थे हम कि जितनी भी आपकी एसिडिक रॉक होगी उनके अंदर सिलिका कंटेंट ज्यादा होगा, 80% आपको सिलिका कंटेंट देखने को मिलेगा। और जो ये रॉक्स होंगी, these rocks have a lesser content of the heavier minerals, जैसे कि आयरन और मैग्नीशियम होगा। एसिडिक रॉक के अंदर आपके जो ये मिनरल्स है, हेवियर मिनरल्स जो है आयरन और मैग्नीशियम, ये कम देखने को मिलेंगे। Hence these are the less dense and are lighter in the colour than the basic rock. हमने बात की ना बेसिक रॉक्स जो होंगी वो डार्क कलर में होगी। सो, ये जो आपकी एसिडिक रॉक होगी इनकी डेंसिटी भी कम होगी और इनका कलर भी जो होगा वो कम डार्क होगा अगर मैं बेसिक रॉक के कंपैरिजन में बात करूं। These rock constitute the sial portion of the crust. Sial portion की अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पे इमेज में देखिए आप, ये ऊपर वाला हिस्सा जो है ये सियाल पोर्शन है, ठीक है। Interior of the earth chapter का ये पार्ट है, वहां पर सियाल और सीमा दो तरह की लेयर्स हम डिस्कस करते हैं। तो ये वाला जो हिस्सा है सियाल लेयर, ये आपका एसिडिक रॉक से बनता है। तो एसिडिक रॉक से बनता है। अब ये जो सियाल लेयर है यही आपकी अपर मोस्ट लेयर है, कॉन्टिनेंट्स पे सियाल लेयर ही मिलती है, सिलिका और एल्यूमिनियम ज़्यादा मिलता है। तो यही वाली जो सबसे ऊपर वाली लेयर है यही बाद में इकट्ठी होती है प्लेट्स की मूवमेंट की वजह से। मान लीजिए दो प्लेट्स हैं, ये मूव करेंगी, अब ये सियाल लेयर की बनी है तो ये मूव करेंगी, टकराएंगी, राइज करेंगी। तो इसका मतलब क्या होगा कि ये जो माउंटेन्स बिल्डिंग है, माउंटेन्स जो बन रहे हैं, जो प्लेट्यूज जो बन रहे हैं, इनकी फॉर्मेशन भी आपकी एसिडिक रॉक से ही होगी। So these rock constitute the sial portion of the crust and साथ में due to the excess of the silicon acidic magma cools fast and it does not flow spread far away. कह रहे हैं कि सिलिका कंटेंट ज़्यादा होने की वजह से ये जो आपकी एसिडिक मैग्मा रॉक जो होती है ये आपकी ज़्यादा दूर तक फ्लो नहीं करती है। सिलिका से आप यूं समझ सकते हैं कि जितना ज़्यादा सिलिका कंटेंट किसी लावा के अंदर, मैग्मा के अंदर होगा, उतना ज़्यादा वो ज़्यादा थिक होगा, ठीक है। वो मैग्मा या वो लावा उतना ज़्यादा थिक होगा, तो थिक होने की वजह से क्या होगा, ज़्यादा गाढ़ा होने की वजह से वो ज़्यादा दूर नहीं फैल पाएगा और क्या होगा आपका वोल्केनो के आसपास ही ठंडा होना स्टार्ट हो जाएगा। So high mountains are formed of this type of rock. इस रॉक से आपके हाई माउंटेन्स बनते हैं। Acidic rocks are hard, compact, massive and resistant to the weathering. ये आपकी वेदरिंग के लिए जो होती है रेजिस्टेंट होती है। रेजिस्टेंट मतलब इजीली वेदर नहीं होती है। इसके कुछ एग्जाम्पल अगर हम देखें, granite, quartz and the feldspar आपकी टिपिकल एग्जाम्पल है। देखिए अब बात करें हम बेसिक रॉक्स के बारे में। बेसिक रॉक की थोड़ी सी इंट्रोडक्शन हमने पहले पढ़ ली है। तो बेसिक रॉक क्या हुई आपकी, these rocks are poor in the silica 40%। अगर हम एसिडिक रॉक की बात करें तो उसके अंदर आपका 80% आपको जो, अ, सिलिका है वो देखने को मिल रहा था। Magnesia content up to 40% and the remaining spread over the iron oxide, lime, aluminium, alkalis और द पोटेशियम, ये सब चीजें आपको देखने को मिलेगी। Due to the flow, uh, low silica content, the parent material of such rocks cools slowly and thus flow and spread far away. अब सिलिका कंटेंट आपका कम होने की वजह से क्या होता है, ये पतला होगा, लिक्विड ज़्यादा होगा, बहुत जल्दी से फैल जाएगा और जल्दी से फैलने की वजह से क्या होगा, आपका जो ये, अ, जो स्प्रेड होगा बहुत काफ़ी बड़े एरिया में होगा और इसकी वजह से क्या होगा, such rocks cool slowly and thus अब ज़्यादा एरिया में फैल जाएगी तो जो कूल डाउन होगी वो स्लोली होगी, तो उसकी वजह से क्या होगा, this flow and cooling give rise to the plateaus. अब इसकी वजह से क्या होगा, आपके प्लेट्यूज की फॉर्मेशन होगी। डेक्कन प्लेट्यू एक आपका एग्जाम्पल होगा। सो, आगे अगर हम मूव करें, presence of the heavy elements imparts of this rock a dark colour not being very hard. अब देखिए सिलिका, अ, जो आपकी बेसिक रॉक है वो आपकी क्या होगी, कलर उसका डार्क होगा। Not being very hard these rocks are the weather और रिलेटिवली इजीली। अगर हम एसिडिक रॉक की बात करें तो हमने पढ़ा कि वो रेजिस्टेंट होती है टू दी वेदरिंग, लेकिन बेसिक रॉक क्या है आपकी इजीली वेदर हो जाती है। बसाल्ट, गैब्रो और dolerite are the typical example of the basic rock. अब इनका इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस क्या है आपका इग्नियस रॉक की अगर मैं बात करूं, हमने क्या देखा, intrusive, extrusive, intermediate rock, acidic rock, basic rock. अब हम ये देख रहे हैं कि इनका इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस क्या है इग्नियस, इग्नियस रॉक का। Since magma is the chief source of the metal ores, many of them are associated with the igneous rock. Metal ore क्या होती है आपकी, आयरन ओर होती है, कोल की होती हैं, ये सब ओर्स क्या हैं, ये जगह है, वो चीज़ है आयरन ओर जैसे बात करें तो वो जगह है जहाँ से आप, अ, आयरन को इकट्ठा करते हो। आयरन आपका प्योर फॉर्म में नहीं मिलता है, बहुत सारी इंप्योरिटीज़ के साथ मिलता है। तो जहाँ से हम आयरन को इकट्ठा करते हैं नेचुरली खदानें होती है, उनको आप, आप, अ, मेटल आपकी आयरन ओर बोलोगे, ठीक है। The minerals of the great economic value found in the igneous rock are the magnetic iron. अब क्योंकि देखिए अंदर से निकल रहा है और अर्थ के इंटीरियर में आप जानते हैं कि, अ, अगर मैं बात करूं कोर की तो वहां पर आपका क्या है, आयरन और निकल आपको बहुत ज़्यादा अमाउंट में देखने को मिलता है। तो अब अंदर से अगर ये निकल के आएंगी तो ये जब रॉक सरफेस पे आएंगी तो इनमें आयरन ज़्यादा होगा, निकल ज़्यादा होगा, कॉपर होगा। तो ये सब सारे जो मिनरल्स हैं आपके, ये हमारी इकोनॉमी के लिए, हमारी कंट्री के लिए या फिर किसी भी कंट्री के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो इस तरह से इकोनॉमिकली इनका सिग्निफिकेंस है इग्नियस रॉक का।
उसके बाद बात करें amygdaloids are the almond shape bubble formed in the basalt due to the escape of the gases. कहने का मतलब क्या है, अगर मान लीजिए ये आपका मैग्मा है, ठीक है, इस मैग्मा में क्या होगा, ये कूल डाउन होना स्टार्ट होगा। अब जब ये कूल डाउन होना स्टार्ट होगा तो इसके अंदर जो गैसेस होगी ना वो बाहर निकलने की कोशिश करेंगे। अब जब वो बाहर निकलेंगी तो छोटे-छोटे पोर्स जो आएंगे आपको नजर आएंगे, छोटे-छोटे छेद जो होंगे वो आपको नजर आएंगे, कुछ इस तरह से जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। ये वाले जो छेद हैं इनकी बात कर रहे हैं, इन पोर्स की बात कर रहे हैं। तो ये जो पोर्स होते हैं उन्हीं, उन्हीं पोर्स को आपके एमिग्लैड्स बोलते हैं। सो नेक्स्ट अगर हम मूव करें, the old rocks of the great Indian peninsula are rich in this crystallized minerals और द मेटल्स। जो आपके इंडियन पेनिनसुला के जो, अ, पत्थर है वो क्या है, आपकी इन्हीं रॉक से बने हैं। Many igneous rock like granite are used as building material as they come in the beautiful shades. यही आपके जो इग्नियस रॉक है ये आपके काफ़ी बिल्डिंग मटेरियल में भी यूज़ किए जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपने देखा होगा ग्रेनाइट पत्थर जो होता है वो आपका यूज़ किया जाता है बिल्डिंग के लिए, इनके, इनसे फ्लोर भी बनाए जाते हैं आपके, तो और गैब्रो हो गया, ये सब चीज़ें आपकी बिल्डिंग मटेरियल है तो ये यूज़ किए जाते हैं। सो, आज के लेक्चर में हमने क्या स्टडी किया है, आज के लेक्चर में हमने इग्नियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक का थोड़ा इंट्रोडक्शन पढ़ा था। उसके बाद हमने इग्नियस रॉक के बारे में डिटेल में स्टडी किया कि तीन तरह के इग्नियस रॉक है, on the basis, basis of the वो कि वो कहाँ पर कूल डाउन हो रही है, अंदर हो रही है, बाहर हो रही है, उस हिसाब से तीन टाइप की रॉक बनी आपकी इग्नियस। उसके बाद अगर हम बात करें कंटेंट की, अगर हम बात करें उसके अंदर मिनरल्स क्या है, क्या वो एसिडिक है या वो बेसिक है, ये बात की हमने, ठीक है, और उनका जो इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस है उस हिसाब से हमने बात की। तो आज के लेक्चर में फिलहाल इतना ही है। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अ, इसी तरह के कुछ और लेक्चर्स के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पे भी बने रह सकते हैं। साथ में आप हमारे जो Goyala Classes की वेबसाइट है उस पर लॉगिन कर सकते हैं, वहाँ पे आप कोर्स बाय कर सकते हैं। वहाँ पे आपको कंप्लीट कोर्स जो होगा GS का वो प्रोवाइड किया जाएगा hcs के लिए, और साथ में टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल होगी। Thank you for joining us, thank you very much.